Everyone, good morning and welcome back to my channel. तो जी वीडियो जो है वो बुधवार का ही है। इससे पहले जहाँ पर मेरा व्लॉग ख़त्म हुआ था वहीं से मैंने इसको स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पर जो है ना, इससे पहले हम लोगों का नाश्ता हो चुका है और बच्चे जो है स्कूल सुबह ही चले गए थे और हमारे नाश्ते के बाद जो है मैंने सबसे पहले कपड़े लगा दिए हैं जो कि धुल जाएंगे। और अब जो है ना ठंडी शुरू हो गई है, फाइनली जो है ठंड लगने लगी है, तो इसीलिए मैंने हल्का सा हुडी डाला हुआ है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है बट फिर भी है ठंड। और बस अब जो है मैं अपनी सफाई स्टार्ट करूँगी और वंशिका के पापा अपने ऑफिस के काम में बिज़ी है। तो जैसे कि मैं हमेशा ही बोलती हूँ, साढ़े नौ बजे से जो है उनकी कॉल स्टार्ट हो जाती है, तो उससे पहले पहले ही जो है हमारा नाश्ता जो है ना वो हो जाता है। यहाँ पर जो है सबसे पहले मेरा डाइनिंग ही क्लीन होता है हमेशा ही, क्योंकि मेरा हाथ ही मतलब यहाँ से सफाई करने से स्टार्ट होता है। उसके बाद मैं आऊँगी अपने सोफ़ों की तरफ और इनको भी जो है जल्दी से मैं क्लीन कर दूँगी। हालांकि डेली डेली जब आप चीज़ों को क्लीन करते हो तो फिर इतनी ज़्यादा ज़रूरत होती नहीं है, बट फिर भी ये है कि थोड़ा सा अगर हल्का हल्का सा भी कपड़ा मारते हुए चलो ना सब चीज़ों में, तो फिर बहुत ज़्यादा गंदगी भी नहीं होती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारी चीज़ें क्लीन कर दी हैं और साथ ही साथ जो है अपना टीवी कैबिनेट की बारी आती है साफ़ करने की। और हाँ, बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आपने टीवी कैबिनेट तो बनवा लिया है लेकिन आपका टीवी कहाँ है, अभी तक टीवी नहीं आया है। तो जी अभी टीवी की मुझे ऐसी कोई ज़रूरत नहीं फ़ील होती है। बाहर हमने टीवी कैबिनेट बनवाया ज़रूर है फ्यूचर को देखते हुए, क्योंकि पहले हम ये सोच रहे थे कि जो हमारा बेडरूम है वहाँ से टीवी हटा के जो है बाहर शिफ्ट करेंगे, बट जब ये टीवी कैबिनेट बना है ना तो फिर हम लोगों ने सोचा कि अब जो है ना ये बड़ा टीवी कैबिनेट बन गया है तो यहाँ पर हम बड़ा वाला टीवी लेकर आएंगे, बट अभी नहीं, फ्यूचर में लेकर आएंगे जब हमारा बजट होगा टीवी लाने का। और वैसे भी इतना ज़्यादा टीवी मैं भी नहीं देखती हूँ, बच्चे भी नहीं देखते हैं, जब भी देखते हैं तो वेदांश के पापा ही देखते हैं, तो हम लोगों के लिए फ़िलहाल एक टीवी काफ़ी है। तो ये तो हो गई टीवी कैबिनेट की बात। दूसरी बात ये है कि एक कमेंट और आया था कि आप कितनी सारी लाइट्स जला के रखते हो, आपके यहाँ बिजली का बिल नहीं आता है क्या? तो जी लाइट्स मैं मतलब 24 घंटे इतनी सारी लाइट्स नहीं जला के रखती हूँ, लेकिन जब मेरा वीडियो शूट होता है तो मैं जो है लाइट्स जला के रखती हूँ। और उसका रीज़न ये है कि आप लोगों के लिए वीडियो क्वालिटी जो है ना वो अच्छी हो, जैसे जितनी ज़्यादा रोशनी होती है ना तो वीडियो उतनी ज़्यादा अच्छी बनती है, तो क्लियर आती है उस टाइम पे। तो इस वजह से जो है मैं लाइट्स जला के रखती हूँ। मतलब जहाँ पर जिस समय मैं किचन में वीडियो शूट कर रही हूँ तो मेरे किचन वाला पोर्शन की सारी लाइट्स ऑन रहती हैं। अगर मैं रूम में वीडियो शूट कर रही हूँ तो रूम में जो है लाइट्स ऑन रहती है। तो मतलब आ, कहने का मतलब ये है कि ये लाइट्स सिर्फ इसलिए ऑन रहती है ताकि मेरे वीडियोस की क्वालिटी जो है ना वो अच्छी हो, बस।
इसलिए नहीं कि मुझे शौक़ है <laughs> बिजली का बिल बढ़ाने का अपने घर में, और यहाँ बिजली का बिल बहुत ज़्यादा है, ऐसा नहीं है कि सस्ता है, यहाँ पर तो मतलब डबल रेट है बिजली का। तो यहाँ तो हमें और भी जो है मतलब कहते हैं ना कि तरीके से चलना पड़ता है। तो यहाँ पर जो है ना देखिए मैंने किचन वगैरह सारी क्लीन कर ली है और डस्टिंग भी हो गई है, मेरे बर्तन छूट गए हैं वो मैं बाद में वॉश करूँगी। हाल पहले घर में लगा लेते हैं झाड़ू। और मेरी जो एनिवर्सरी है वो बहुत जल्दी ही आने वाली है। ये बात मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कितनी तारीख को आएगी मेरी एनिवर्सरी, मतलब कौन सा दिन है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊँगी। और अपनी एनिवर्सरी के लिए भी मैंने थोड़ी बहुत तैयारियाँ करनी शुरू कर दी है। तो हर साल ऐसा होता है कि हम अपनी एनिवर्सरी जो है घर में ही सेलिब्रेट करते हैं। क्या होता है ना कि जैसे बच्चे बड़े हो गए हैं और उनको भी बड़ा क्रेज़ होता है कि मम्मी पापा की एनिवर्सरी आने वाली है, मम्मी आप कहाँ सेलिब्रेट करोगे, क्या करोगे। हालांकि बहुत बड़ा ऐसा कोई हम लोग फंक्शन नहीं करते, बस अपना चार हैं तो केक ले आते, बस हल्का छोटा मोटा सा जो है केक कट कर देते। बट इस बार मेरा मन था कि हम कहीं बाहर जाके अपनी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करेंगे। मुझे जो बहुत सुंदर जगह लगती है ना वो मुझे लगता है राजस्थान, जयपुर, उदयपुर। तो मेरा पर्सनली मतलब मेरा मन बहुत ज़्यादा था कि हम लोग वहाँ कहीं जाके जो है एनिवर्सरी सेलिब्रेट करें। बहुत टाइम से प्लान भी बन रहा था बट किसी रीज़न से जो है वहाँ का प्लान फ़िलहाल के लिए कैंसिल हो गया है। बट फिर भी जो है मैंने कहीं और के लिए तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। तो आगे जो है आने वाले वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि मैंने क्या-क्या तैयारियाँ की हैं और हम लोग कब निकलेंगे। तो यहाँ जो है झाड़ू वगैरह मेरा लग चुका था और ये शाम का टाइम है, तो शाम का नहीं बल्कि ये दोपहर का टाइम है, साढ़े तीन बजे का टाइम है। तो लंच वगैरह हो चुका है, बच्चे स्कूल से आ गए थे और इधर जो है मैं करने लगी हूँ अपने बर्तन वॉश। तो वो जो बर्तन रह गए थे ना मेरे, वो मैंने दोपहर में वॉश किए हैं। अच्छा हुआ ये कि मुझे बहुत नींद आ रही थी आज, न जाने क्यों। अब जैसे जैसे ठंडियाँ आती है ना वैसे वैसे नींद आनी भी बहुत ज़्यादा शुरू होती है। तो मेरा ना नींद के दो टाइम होते हैं, एक तो जब सुबह बच्चों के लिए उठना होता है उस टाइम पे मुझे बहुत तेज़ नींद आ रही होती है, लेकिन वो टाइम ऐसा होता है कि उस समय सो ही नहीं सकते, तो उस टाइम पे तो मैं तुरंत से उठ जाती हूँ। और फिर एक जो टाइम आता है वो होता है शाम के चार बजे।
तो जी शाम के बज गए हैं ठीक साढ़े छः और आज हमारी शाम की चाय में हो गया है बहुत ज़्यादा लेट। तो मैंने जो है यहाँ पर चाय रखी हुई है। आज ना ठंड लगनी शुरू हो गई है तो मेरी सॉक्स भी निकल गई देखिए। तो मतलब जब मेरी सॉक्स निकल जाते तो मुझे पता लग जाता है अब ठंडी ना ज़्यादा आ गई है। और आज चाय बनाने के लिए इसको बोला था लेकिन इसने नहीं बनाई। मतलब इतनी मूडी लड़की है ना, अगर इसका मन करता है तो बड़ी अच्छी चाय बना के लेकर आती है। आज मैंने बोला वंशिका बेटा चाय बना दे, तो इसको भी आलस आ रहा था।
मुझे खुद आलस आ रहा था।
हम दोनों ना ब्लैंकेट के अंदर बैठे हुए थे, तो मैं इसको बोल रही थी, ये मुझे बोल रही थी, तो हम दोनों आलस के मारे जो है उठ ही नहीं रहे थे। तो फाइनली मैं उठ ही गई। मैंने कहा कब तक आलस दिखाऊंगी, उठना तो है ही, क्योंकि अब जो है शाम को खाना भी बनाने का टाइम हो जाएगा। और आज जो है मैं बनाऊंगी ये बीन्स, तो ये मैंने कल ही कट कर ली थी, तो एक मेहनत जो है मेरी वो कम हो गई है पहले ही कट करने की। तो चलिए पहले चाय पी लेते हैं, उसके बाद जो है सब्ज़ी वब्जी बनाएँगे, तैयारी करेंगे खाने वाने बनाने की।
और जब तक आप वो करोगी तब तक मैं अपना स्कूल का होमवर्क करूँगी।
हम्म तब तक बच्चे अपना होमवर्क करेंगे।
लैंग्वेज मॉनिटर
पूजा कर ली?
नहीं।
तो पूजा करो, चलो पहले, ठीक है?
ठीक है मैं पहले होमवर्क पूजा
चलो, चलिए।
यहाँ पर हमारी जो चाय है वो बनके हो गई है तैयार। और आप लोगों के ये भी कमेंट्स आ रहे थे कि दी आप ना अपने हस्बैंड का नाम नहीं लेती हो क्या, हमेशा उन्हें वंशिका के पापा करके बुलाती हो? तो जी हाँ, मैं कभी भी नाम नहीं लेती हूँ। जब मैंने स्टार्टिंग से ही नाम नहीं लिया तो फिर अभी तो खैर सवाल ही नहीं उठता है। और सच बताऊँ तो हमारे यहाँ ऐसे हस्बैंड का नाम लिया भी नहीं जाता है। वो तो आजकल हो गया है, लोग लेने लग गए हैं अपने हस्बैंड का नाम, लेकिन मैं पर्सनली बताऊँ तो मुझे नहीं अच्छा लगता है अपने हस्बैंड का नाम लेके उनको बुलाना। तो मैं वंशिका के पापा करके ही उनको जो है बुलाती हूँ। मतलब किसी से जैसे मुझे इंट्रोड्यूस कराना होता है तो मैं वंशिका के पापा ही बोलती हूँ उन्हें। तो मेरी ना वही आदत पड़ गई है। हमारी फैमिली में कोई भी ऐसा नहीं है जो अपने हस्बैंड का नाम लेता हो। सिर्फ मैं अपनी बात नहीं कर रही हूँ, चाहे मेरी भाभी हो गई, चाहे मेरी बहन हो गई, या फिर बाकी पुराने लोग तो खैर लेते ही नहीं थे अपने हस्बैंड के नाम, तो हम लोग भी नहीं लेते क्योंकि हमें खुद भी अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पर जो है ना अभी मैं सब्ज़ी की तैयारी करके मतलब पहले ही कर चुकी थी, अभी मैं यहाँ पर फ्राई कर रही हूँ। तो मैंने आयरन की कढ़ाई ली है, मस्टर्ड ऑयल डाला है और बस लहसुन का तड़का लगाया है और वो जो बीन्स होते हैं ना उनको ऐड कर दिया है। तो सिर्फ लहसुन का तड़का लगाने से ही सब्जियाँ इतनी ज़्यादा बढ़िया बन जाती हैं ना, आपको कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत है, बस सब्ज़ी में लहसुन का तड़का लगाओ और फटाफट से ही नमक मिर्च वगैरह डाल दो और ढक के इसको पका दो। और थोड़ा सा तब तक पकाओ जब तक ये लाल सी नहीं हो जाती, जब तक करारापन नहीं आ जाता। और तब देखिए आपकी सब्ज़ी कितनी बढ़िया, कितनी लाजवाब बनती है। और जब तक सब्ज़ी बन रही है यहाँ पर आटा भी गूंद लेती हूँ, तो साथ साथ जो है आटा भी गूंद जाएगा, क्योंकि मुझे आटा जो है सेट करने के लिए रखना होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत मैं आटे में नहीं करती हूँ।
दिखाओ कौन सा लेकर आए हो?
बड़ा वो लाना पड़ेगा पॉट छोटा है।
हाँ दिखाओ।
कौन सी है? ये बहुत क्यूट है। एक
दो नए मेहमान और कितनी प्यारी लग रही है ये पिंक वाली।
है ना?
हाँ।
और कलर है कौन सी मिस गोल्ड फिशेस आ गई है हमारे घर पे
तो अभी दो फ़िश और लेकर आ गए हैं देखिए।
ना।
और यहाँ पर इनका हॉलीडे फ़ूड भी आया है देखिए। तो ये ऐसा होता है ना कि अगर आप कहीं जा रहे हो तो इसको डाल दो और फिर एक हफ़्ते के लिए भी आप जा रहे हो तो इनको खाना वाना देने की ज़रूरत नहीं होती है। इसी से जो है इनका काम चलता रहता है।
इतना उतना सा वो खाते रहते हैं इससे।
थोड़ा थोड़ा सा खाते हैं। और आपकी बात जो फ़िश आई है वो बहुत प्यारी आई है।
पिंक वाली सबसे क्यूट है।
मैं यार खुल नहीं रहा।
पिंक और ग्रीन। इसको काट दो ना कैंची से। रुको।
हम्म।
<laughs> निकाल लोगे?
ओह।
चलो।
ये बारी
कैसे भाग रही है वो, ऐसे क्यों कर रही है? ज़्यादा तेज पटक दिया क्या आपने? हम्म, ठीक हो गई।
डर।
Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. तो जी थर्सडे का दिन है, सुबह के बज रहे हैं ठीक साढ़े आठ और बस मैं यहाँ पर जो है नाश्ते की तैयारी कर रही हूँ वंशिका के पापा के लिए। तो बच्चे तो चले गए हैं स्कूल, तो उनको तो जो है मैंने सुबह ही उनकी पसंद का नाश्ता बना के दे दिया था, लेकिन अभी जो है इनकी टिफ़िन की तैयारी करनी है। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से पालक कट किए हुए हैं, थोड़ी सी गोभी और आलू। तो ये सारी जो है ना मिक्स मैं सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो गोभी भी थोड़ी सी थी, थोड़े से पालक थे, तो मैंने सोचा क्यों ना इनका जो है मिक्स वेज टाइप बना दिया जाए। तो आलू, गोभी और पालक की सब्ज़ी वैसे बहुत बढ़िया लगती है खाने में, और मैं इसको बनाऊंगी आयरन की कढ़ाई में। तो चलिए सबसे पहले जो है सब्ज़ी फ्राई कर लेते हैं।
एक और सब्ज़ी की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। तो आयरन की कढ़ाई ली है, इसमें डाला है मैंने मस्टर्ड ऑयल, साथ में मैंने इसमें वही लहसुन की कलियाँ डाली हैं और थोड़ा सा जखिया डाला है। जखिया ना हो तो आप राई का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आलू और गोभी मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और इसको भूनेंगे अभी दो तीन मिनट तक अच्छे से। और जैसे ही ये थोड़े से भुन जाएंगे ना, इसमें हम ऐड कर देंगे पालक। और यकीन मानिए सब्ज़ी इतनी बढ़िया बनी थी ना कि आप, आप एक बार इस सब्ज़ी को खाएंगे ना तो बार बार बनाएंगे, इतनी अच्छी सब्ज़ी बनती है। तो यहाँ पर जो है सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप चाहे तो इसमें लास्ट में जो है एक टमाटर भी ऐड कर सकती हैं, लेकिन टमाटर आपको सबसे लास्ट में ऐड करना है, क्योंकि आयरन की कढ़ाई में अगर पहले ही टमाटर डाल दो तो फिर ये जो आलू है ना ये पकते नहीं हैं। तो यहाँ पर मैंने सिंपल से मसाले डाले हैं, कोई प्याज का यूज़ नहीं किया है। और टमाटर मैं डालूंगी, लेकिन एक डालूंगी, वो तब जब 85% जो सब्ज़ी होती है ना वो हमारी पक जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने सब्ज़ी जो है चढ़ा दी है और ये वो टाइम है जबकि वंशिका के पापा का मुझे लंच पैक करना होता है, तो सब्ज़ी बनके बिल्कुल तैयार है। और उनके टिफ़िन में मैं रखूँगी थोड़ी सी सब्ज़ी, रोटी और साथ ही साथ दही। तो ये है उनका आज का टिफ़िन का मेन्यू। बहुत सिंपल सा होता है और वो खुद ही बोलते कि बहुत ज़्यादा तामझाम रखने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सी दो रोटी मेरे लिए रख दिया कर और मेरे लिए वही काफ़ी होता है। तो बस सिंपल सा जो है मैंने यहाँ पर लंच बॉक्स इनका पैक कर दिया है। और साथ ही साथ मेरी बहन का भी फ़ोन आ गया था। तो ये जो मॉर्निंग का जो मतलब आधा घंटे पौन घंटे का टाइम रहता है मेरे पास, तो बस इसी टाइम पे मैं घर वालों से भी बात कर लेती हूँ।
तो जी सबको सबकी जगह पर भेज के साढ़े नौ बजे तक मैं हो चुकी हूँ अभी फ़िलहाल के लिए फ्री, मतलब पाँच मिनट के लिए फ्री। तो बच्चे तो सुबह ही स्कूल चले गए थे, बच्चों के पापा भी अभी अभी जो है ऑफिस के लिए निकल चुके हैं। अब मैं बैठूंगी पाँच दस मिनट आराम से, उसके बाद अपने जो है प्यारे प्यारे से सॉन्ग चलाऊंगी और फिर जो है हमारा जो रूटीन शुरू होता है हम औरतों का, सबके जाने के बाद घर की सफाई करना, तो वो मेरा रूटीन शुरू होगा। तो जब सब चले जाते हैं तो घर की हालत कुछ ऐसी रहती है और फिर जो है हम बहुत अच्छे से क्लीन कर देते हैं, लेकिन जब फिर सब वापस आते हैं फिर से घर की हालत ऐसी ही हो जाती है। बट वो तो डेली का काम है, तो हमें अपनी तसल्ली के लिए एक बार सब कुछ जो है साफ़ सुथरा करके रखना पड़ता है और जो कि रखना चाहिए भी।
तो बस अब जो है लगती हूँ अपने कामों पर। और हाँ आप लोगों से मैंने व्लॉग के बीच में एक बात कही थी कि मैंने जो है अपने शादी वाले दिन के लिए तैयारियाँ <laughs> करनी शुरू कर दी है। तो शादी वाला दिन मतलब कि मेरी एनिवर्सरी जो कि ये जो सोमवार है आने वाला तो सोमवार को आएगी 21 नवंबर को मेरी एनिवर्सरी होती है। आप लोग पूछ रहे थे कि दी कब है, इसलिए मैंने आप लोगों को बता दिया है। और तैयारियाँ मैंने क्या करी है ना कि हमारा प्लान है इस बार कहीं जाने का एनिवर्सरी वाले दिन या शायद उससे पहले। जो भी होगा आप लोगों के साथ आगे वीडियो में शेयर करूँगी। और सोचा तो बहुत कुछ था इस बार मतलब बहुत कुछ सोचा था पिछले महीने से ही हम लोग सोच रहे थे कि यहाँ जाएँगे, वहाँ जाएँगे। प्लान जो है ना वो बना है बिल्कुल अलग जगह का जहाँ हमने सोचा ही नहीं था। वहाँ का प्लान बन गया है तो उसके लिए जो है मेरी थोड़ी थोड़ी सी पैकिंग मैंने शुरू कर दी है। तो यहाँ पर ये दो बैग देख रहे हैं आप, ये दो बैग में मैंने सामान रख दिया है। अच्छा इसके अंदर क्या सामान है ये मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी। थोड़ा सा सस्पेंस रहना भी ज़रूरी है। बट जहाँ भी जा रहे हैं बहुत ही प्यारी जगह है, बहुत ही सुंदर सी जगह है और मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चलिए, जहाँ सोचा था वहाँ तो नहीं जा रहे, लेकिन जहाँ जाएँगे वो भी बहुत बढ़िया जगह है। अभी 90 परसेंट तो कंफर्म है हम लोग जा रहे हैं, 10 परसेंट थोड़ा सा मतलब होता है ना जब तक निकल ना जाओ घर से तब तक किसी भी चीज़ के लिए बिल्कुल बोलना नहीं चाहिए कि हाँ हम बिल्कुल जा ही रहे हैं। तो 90 परसेंट कन्फर्म है, बाकी की जो भी जानकारी होगी कब जाना है कहाँ जाना है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। तो बस आप लोगों के साथ जो है वो वाला दिन हम इंजॉय करेंगे और फिलहाल जो है अपने इस वाले वीडियो को यहीं पर मैं एंड करती हूँ। तो ये था मेरा छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.